ओम शांति। पतित पावन ज्ञान सागर, रहम दिल, गीता का भगवान, जन्म मरण के चक्र से न्यारा, बेहद का बाप, संगम युग पर आकर माताओं पर ज्ञान का कलश रखते हैं और आत्माओं की सोई हुई बुद्धि को आकर ज्ञान के द्वारा जागृत करते हैं। जिस जागृत बुद्धि के आधार से आत्माएं पुरुषार्थ कर संगम युग पर संपूर्ण संपन्न बन सतयुगी वर्षा पाने के अधिकारी बन जाती हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के उनतीस आइए रिवाइज करते हैं आज के 22 सितंबर 2022 के महावाक्यों को। सच्ची कमाई का आधार क्या है? चलते फिरते कर्म करते बाप की याद में रहना। जिन बच्चों में ज्ञान की पराकाष्ठा है उनकी निशानियां क्या होंगी? मैनर्स सुधरते जाएंगे, अवस्था एकरस हो जाएगी, कर्म इंद्रियां शीतल हो जाएंगी, कर्म इंद्रियों की चंचलता समाप्त हो जाएगी। शिव बाबा की याद बुद्धि में यथार्थ नहीं है तो उसकी रिजल्ट क्या होगी? कोई ना कोई विकर्म ज़रूर होगा। बाप का फरमान न मानने के कारण धोखा खाते रहेंगे। बुद्धि इतना काम नहीं करेगी कि हमसे कोई विकर्म हो रहा है। शिव बाबा संगम युग पर आकर क्या करते हैं? पतित से पावन बनाते, महाराजा धीराज बनाते, भारत को साहूकार बनाते, ब्रह्मा मुख द्वारा डायरेक्शन देते, माताओं पर ज्ञान का कलश रखते, सच्ची कमाई कराने के लिए पढ़ाते, हम बच्चों को खास और सबको आम समझाते। क्या होने से क्या होता है? खुद में मैनर्स न होने से उन्नति नहीं होती, बाप का फरमान न मानने से धोखा खाते, पवित्रता गुम होने से सिर्फ एक ताज रह जाता, सच्ची कमाई करने से विश्व का मालिक बनते, बाप के साथ बुद्धि योग लगाने से विकर्म विनाश होते, इस्लामी बौद्धि आदि के आने से आदि सनातन देवी देवता धर्म गुम हो जाता, शिव बाबा को याद न करने से विकर्म विनाश नहीं होते और ही डबल विकर्म करते। किसको क्या कहा जाता है? श्री कृष्ण को महाराजा धीराज, छत्र छाया में रहने को खुश रहना, भारत को गॉडफादर का बर्थ प्लेस, मुरली से प्यार करने वालों को मास्टर मुरलीधर, स्वर्ग का द्वार खोलने को स्वर्गवासी बनने का पुरुषार्थ करना।
हम बच्चे संगम युग पर क्या क्या करते हैं? ज्ञान सागर से सुनते, मंदिर लायक बनते, सर्वगुण संपन्न बनते, गरीब से साहूकार बनते, बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लेते, नरकवासी मनुष्यों को स्वर्गवासी बनाते, हम कहीं भी होते युद्ध के मैदान में रहते, सच्ची कमाई कर विश्व का मालिक बनते। हम बच्चों को किन बातों को धारणा में लाना है? स्वदर्शन चक्र फिराते रहना है, बाप और वर्षे को याद करना है, hear no evil, see no evil, talk no evil. किसी भी बात में संशय उठाकर पढ़ाई नहीं छोड़नी है, एक बाप से ही सुनना है, बाकी जो पढ़ा है उसे भूल जाना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। सुप्रीम टीचर से हम गॉडली स्टूडेंट ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ रहे हैं, तो हमें बाकी सब बातों को भूल, जो कुछ भी अज्ञान काल में पढ़ा है उन सब को बुद्धि से भुलाकर बाबा की इस बेहद पढ़ाई में स्वयं को बिजी रखना है, स्वयं को इविल बातों से मुक्त कर स्वदर्शन चक्र फिराते रहना है, जिसके आधार पर हम ब्राह्मण आत्माएं संपन्न संपूर्ण बन अपनी श्रेष्ठ अवस्था को प्राप्त कर सकेंगे। ओम शांति।